हेलो फैंस वेलकम टू जेके एगरी कल्चर क्लासेस इस वीडियो में आप सभी को एनरजी सोर्स के वारे में बताएंगे जिनसे रिलेटेड कोशन ब्यस्सी एगरी कल्चर फोर्स समेस्टर एक जामिनेशन में पूछे जाएंगे चलिए नावेट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इससे पहले आप सभी को बता दें कि इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए जेके एगरी कल्चर यूटूब चेनल को सब्सक्राइब करें एंड वेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की अपसिष्ट और पवन और जा सोऔर जा आधिका उप्योक किया जाता है सोऔर है दियो रिकार के शरोट इन कार्णे को शमता उर्जा कहलाती है, इनरजी कहलाती है, बांध में पानी में इस्तिति उर्जा होती है या इंपorant question है जो पूचा जा सकता है उर्जा के प्रकार उर्जा मुखिता पांच प्रकार की होती है जिसमें नमबर एक मकेनिकल इनर्जी यानि की आंत्रिक उर्जा या दो प्रकार की होती है इस्तितिज उर्जा एंड गतिज उर्जा गतिज उर्जा का सूत्र है 1 upon 2 m u square एंड अगला पॉइंट है गतिज उर्जा का मात्रक जूल होता है इस्तिज उर्जा का सूत्र होता है mgh दूसरा है इलेक्ट्रिक इनर्जी इलेक्ट्रिक इनर्जी कार करने की दर को पावर कहते हैं यानि की सक्त कहते हैं पावर वरावर वी आई सक्त का मात्रक वाट होता है थर्ड नंबर केमिकल इनर्जी केमिकल इनर्जी में फ्यूल सेक और बेटरी समलित होती है उसमा का मात्रक कैलोरी होता है नेक्स्ट पॉइंट नंबर फॉर निउकलियर इनर्जी नियुकलियर इनर्जी में यूरेनियम थोरियम के समस्थानिक एवं प्लूटुनियम इत्याद याते हैं यूरेनियम का सुत्र इस प्रकार है याद कर सकते हैं और यह पूचा भी जाता है हाइडरो इनर्जी इससे विद्धुत उर्जा बनाई जाती है यानि के इलक्रिसिटी बनाई जाती है एंड अगला है क्लासिफिकेशन ओफ इनर्जी सोर्सेस इसे परंपरिक उर्जा के सुरोत हैं प्रास महाधारित उर्जा के स्रोत जैसे कोईला है तेल गेस जल इत्यादी आप परंपरिक उर्जा के स्रोत इसके अंत्रयत नवीनी करण उर्जा के स्रोत आते हैं जैसे पानी पवन सोर उर्जा और हाइडरोजन भूतापी उर्जा एवं शमुद्रिक उर्जा इन थर्ड न पवन उर्जा, बायो गेश, भूतापी उर्जा, ज्वारी उद्या, एबम अनवीनी कण उर्जा के स्रोत हैं, कोईला, तेल, गेश, उरेनियम, इत्यादी, वाडिजिक उर्जा के स्रोत हैं, परमपरिक इंधन, जिसमें जलाव लकडी, गोवर, क्रसी, अपसिष्ट इत्याद आते हैं, इंद अगला पॉइंट है, कोईले के एसक, कोईले के दो एसक मुक्ता होते हैं, लिगनाइट एवं इंत्रे साइट, लिगनाइट में कार्बन 35% होता है, इंत्रो साइट में कार्बन 85% होता है, बिटुमिन में कार्बन 45-85% होता है, इंद अगला है, को कोईले का यूज 75% विद्धूत उत्पादन में इलक्ट्रिसिटी जनरेटर्न में किया जाता है। इराक अग्रणी देश हैं तेल के बंडार अगले 45 वर्सों में समप्त हो जाएंगे। या गेस उत्सरजित होती है जो एक प्रदूसर का कारण है। एंड एक प्रतिसत इसमें या गेस उत्सरजित होती है। एंड अगला पॉइंट है नूकलियर इनरजी का विकास 1957 में अमेरिका में द्वारा किया गया। विस में समपूर पापुलेशन का 17 परतिसत भाग भारत की हिस्सेदारी है। भारत की पापुलेशन ग्रोथ रेट 1.51 है। विस में भारत की फोर्थ सबसे बड़ी एकोनोमी है। अरवे नंबर पर सबसे अधिक उर्जा उत्पादक देश भारत है। विस में उर्जा खपत में भारत का चटवा इस्थान है। विस में टोटल पापुलेशन का 2.4% इंडिया की हिस्सेदारी है। प्राथमिक उर्जा के सुरोत लकडी, कोईला, तेल और प्राकृतिक गेस है। भारत में प्राइमरी इनर्जी खपत 1.27 है। उर्जा खपत में प्रथम देश अमेरिका, यूरोप और जापान है। अगला पॉइंट है। विस्स में प्रतिव्यक्त उर्जा की बारसिक खपत 2.2 टन है। एंड एक अमेरिकी नागरी के एक भारती नागरी के तुल्ला में 32 गुना अधिक उर्जा की खपत करता है। विस्स के ग्यात तेल एवं प्राकरतिक गे संसादुनों का 0.8 प्रतिसत ही भाग भारत में उपलब दे है। अच्छे उर्जा के सोर उर्जा, पबन उर्जा और जलविद्ध ते है। इंड नाब की उर्जा जैसे यूरेनियम, कॉट्टो प्रोटोकॉल जापान की परियोजना है। यह कॉशन पूछा जा सकता है, बहुत ही इंपोर्टेंट है। इंड अगला पॉइंट है, एक टन सी योटू का उसरजन कम करने पर एक कारवन क्रेडिट उसरजित होती है। इंड अगला एक कारवन क्रेडिट का प्राइज आज से पंदरा यूरो तक है। यद वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करें, एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, वेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिविकेशन आप तक पहुन सके। थेंक्यू फार वाचिंग दिस वीडियो।